Uh, so good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। If you are preparing for civil service examination, आप जरूर से इस चैनल से जुड़ें and download Saurabh Pandey CSE app और Saurabh Pandey UPSC dot com website पे सारा जो कंटेंट है वो आपका अवेलेबल रहता है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो ये जो सेशन है इसमें जो एडवांस current affairs होते हैं upsc के लिए उसको वी कवर। जनरल सेंस में अगर देखा जाए तो जो तरीका नॉर्मल सेंस में जो कंटेम्प्रेरी या आप कह सकते हैं वन लाइनर current affairs होते हैं उससे काफ़ी डिफरेंट होता है। डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से कंटेंट आपका पिक किया जाता है। तो let's see the first statement is about injunction. Injunction की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे इंजंक्शन एक रेमेडी है in the form of a special court order जो कंपेल करता है तो a party to do और रिफ्रेन फ्रॉम स्पेसिफिक एक्ट। तो मतलब ये क्या होता है कि जैसे सपोज करो कि ये इंजंक्शन एक ऐसा तरीका होता है जिसमें किसी प्रकार के एक्ट को कोर्ट के द्वारा रोका जाता है। जैसे ये न्यूज़ कहाँ से, ये न्यूज़ यहाँ पे, तो हाई कोर्ट ने, दिल्ली के हाई कोर्ट ने it has granted dynamic injunction restraining rogue website from illegally streaming copyrighted content of Star channel Hotstar. तो मतलब इलीगल तरीके से जो कंटेंट है इसको नहीं कर सकते हैं, रन नहीं कर सकते हैं, तो इस चीज़ को रोका गया। तो ये इंजंक्शन है। जो कंप्लाई नहीं करता है तो उसके खिलाफ क्रिमिनल या सिविल पेनल्टीज लगती हैं, सैंक्शंस लगते हैं और इवन इम्प्रिजनमेंट भी हो सकता है। ये जो रेमेडी ओरिजिनेट हुई है इंग्लिश कोर्ट ऑफ इक्विटी में, the injunction is an equitable remedy that is a remedy that originated in English court of equity. तो ये यहाँ पे आपका ओरिजिनेट हुई है। तो यहाँ पे the things that you have to understand is कि इंजंक्शन से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है। तो तीनों statement, all the three statements are correct. Answer is क्या हो क्या होगा, that is one two and three. One two and three जो है इसका तीनों ही स्टेटमेंट सही है, बिकॉज इसलिए तीनों ही स्टेटमेंट सही होने से one two and three statement answer सही है। अच्छा, जो हमारा करंट अफेयर का कोर्स चल रहा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस तरीके से मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। अभी हमारा पॉलिटी का चल रहा है current affairs, जो कि advance current affairs video lecture series जो चल रही है पूरी उसमें है ना। तो देखो ये पूरा नोट्स आपको इस टाइप से क्लासेस इसी से होती है और ऐसा ही पूरा का पूरा सेम टू सेम आपको नोट्स मिल जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप एटलीस्ट जो चौबीस की तैयारी कर रहे हैं तो उससे ज़रूर से जुड़ें। कोई क्वेरी है तो नंबर जो मैं आपसे शेयर करूँ उस पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और ये देख सकते हो कि इस टाइप से कंटेंट है और ये सारे टॉपिक दो साल के ऐसे ही हम लोग कभी जैसे पॉलिटी खत्म होने के बाद ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, साइंस और ये सब चीज़ें कवर होंगी। तो ये क्लासेस आपकी चल रही हैं। तो चौबीस की तैयारी कर रहे हो तो अभी इसमें डिले नहीं करना चाहिए। आप देख सकते हो ना, ये इस टाइप का कंटेंट I am providing. जैसे ये सारे जितने भी टॉपिक्स हैं दो साल के ऐसा बना के और आपको दिया जा रहा है, मतलब क्लासेस भी साथ में। इसके अलावा prelims पॉइंटर्स हैं जो ये आप क्लासेस कर रहे हैं, इसका भी आपको जो है टू इयर्स का कंटेंट, जैसे अभी हम लोग ये 5AM SERIES कर रहे हैं तो टू इयर्स का कंटेंट ये भी आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। और आज लास्ट डे है जो ऑफर इंटरनेशनल रिलेशन का चल रहा था फिफ्टी परसेंट का, उसका भी लास्ट डे है। तो अगर आप चौबीस या पच्चीस की तैयारी कर रहे हैं तो अपना डिसीजन ले लेना, आप ले लीजिएगा जिससे आपको बेनिफिट रहे इसमें। निहंग सिख के बारे में देखते हैं। Nihang Sikhs are distinct warrior. सारे जितने भी आप क्या है लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, या फिर आप Saurabh Pandey U P S C dot com website भी विजिट कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कोर्सेज के लिंक है। Who are Nihang Sikh? Nihang Sikhs are distinct warrior order within the Sikh community, known for their martial tradition, unique attire, adherence to a specific code of conduct. They have a rich history dating back to the times of Guru Gobind Singh, uh, the tenth uh, Sikh Guru. तो देखो ये कॉमन अगर आप देखोगे, इसको रीड करोगे, यू कैन इजीली कंक्लूड कि तीनों स्टेटमेंट इसमें सही हैं। ये वॉरियर कम्युनिटी के रूप में है, मार्शल ट्रेडिशन, उसके बाद वो गुरु गोविंद सिंह हैं, उनसे इन्हें जोड़ा जाता है, उनकी जो एक आप कह सकते हैं लड़ाके, आप ये कह सकते हैं ना, जिससे जो वॉरियर्स होते हैं उनको ये कंसिडर किया जाता है। अब जैसे ये कम्युनिटी ये वॉरियर है, और जब आ, समय था उन्होंने एक एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया है। अब जैसे अब जो समय है दैट इज़ टोटली डिफरेंट, तो हम कैसे एक डिफरेंट सेट ऑफ स्किल्स जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं उनके अंदर एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए, उनका जो एक कैपेबिलिटी है उसको कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे सिक्योरिटी फोर्सेस के अंदर एक अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है, हमारे पास डिफरेंट रेजिमेंट्स होती हैं तो उसमें ट्रेन कर सकते हैं, तो क्योंकि काफ़ी आप कह सकते हैं, क्योंकि ये ये जो एक इंसान का इवोल्यूशन होता है ना, जेनेटिक इवोल्यूशन भी एक तरीका होता है जिसमें अगर कोई वॉरियर क्लास से है तो उसी प्रकार का उसका एवोल्यूशनरी एस्पेक्ट भी होता है। तो किस प्रकार से उसको एक स्किल प्रोवाइड करके यूटिलाइज ह्यूमन सोसाइटी वेलफेयर के लिए कर सकते हैं, इसमें गवर्नमेंट्स को काम करना चाहिए। तो यहाँ पे देखते हैं, ये न्यूज़ है आपकी जहाँ से प्रश्न आपका फ्रेम हुआ है। तो नेक्स्ट देखते हैं विथ रेफरेंस टू गुरु रविदास के ऊपर है। गुरु रविदास ये वेल नोन थे अपने कंट्रीब्यूशन भक्ति मूवमेंट में। He taught and preached about the importance of human rights and equality. Guru Ravidas जो है उन्हें रैदास नाम से भी जाना जाता था, रोहिदास रोहिदास, और वो थर्टीन सेवेंटी सेवन सी के अंदर उनका जन्म हुआ था पंजाब के अंदर। तो ये जो उनकी टीचिंग थी उसने लोगों की, उनकी जो टीचिंग थी लोगों के प्रोस्पेक्टिव को जो है काफ़ी हद तक चेंज किया और कैसे लाइफ को सही तरीके से जिया जाए, मतलब जो राइट पाथ है of life, right path of life है उसको चुनने की बात की गई है। So he was a sant, poet, philosopher के रूप में है, उन्हें रैदास, रोहिदास जो है कहा जाता है। तो यहाँ पे उनका जो जन्म है वो उत्तर प्रदेश में हुआ था, सीयर गोवर्धनपुर जो है वो उत्तर प्रदेश में, ना कि पंजाब में है। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, आंसर वन एंड टू है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Guru Ravidas Jayanti date, history and significance, तो ये टॉपिक है आपका। नेक्स्ट देखते हैं with reference to virtual private network की बात अगर किया जाए, जब भी ये जो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है when switched on essentially create a safe network within the larger global network of the internet. मतलब अगर वीपीएन या वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क की बात करें तो लार्जर नेटवर्क में एक छोटा नेटवर्क स्पेसिफिक लोगों के लिए क्रिएट हो जाता है। ये आईपी एड्रेस को मास्क कर देता है for by rerouting the data. In essence, WPN create one and unique proxy identity for of data and deliver it safely without the disturbing the content of the data. तो यहाँ पे जैसे मान लो एक बड़ा नेटवर्क है, इसमें छोटे-छोटे जो वर्चुअल नेटवर्क्स हैं ये क्रिएट कर दिए जाते हैं and it helps to reroute, reroute करना, जो डेटा है उसको रीरूट करना, और है ना, तो यहाँ पे ये ध्यान में रखना। तो यहाँ पे ये भी कहा गया कि ये कई प्रकार की प्रॉक्सी आइडेंटिटी क्रिएट कर लेता है, प्रॉक्सी, जिससे कि डेटा को, मतलब for data and deliver it safely, मतलब like deliver it safely without disturbing the content of the data. मतलब जैसे मान लो कोई डेटा ऐसे, जैसे मान लो एक जगह से दूसरी जगह डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है, तो ये जो वीपीएन के माध्यम से क्या है कि एक प्रॉक्सी डेटा को डिलीवर, डेटा को डिलीवर किया जाता है, मतलब डेटा कैन बी डिलीवर्ड, जो मेन डेटा है उसको अफेक्ट किए हुए ये डेटा आपका ट्रांसफ़र हो सकता है। आ, ये पॉइंट आपको दें, एनी एंड ऑल डिवाइसेस जो इस इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं, they are part of a large network of computer server और दूसरे जो डिवाइसेस हैं जो पूरे अक्रॉस द वर्ल्ड है, स्प्रेड है। तो virtual network when switched on essentially create एक सेफ नेटवर्क क्रिएट करता है within the large global network of internet. And it ये क्या है कि आईपी एड्रेस को भी मास्क कर देता है of the user, it mask the mask कर देता, मतलब एक तरीके से वो विजिबल नहीं होता है जो आईपी एड्रेस है, by rerouting, rerouting the data, जो it mask the IP address of the user by rerouting the data, acting as a tunnel. A VPN takes data originating from the server and mask it in different identity before delivering it to the destination. तो जैसे मान लो ए से और बी को डेटा ट्रांसफ़र होता है, तो ये डेट जो आईपी एड्रेस है इस, इसको मास्क कर दिया जाता है, ठीक है। तो जो mask the IP address of the user, of the user, उसके बाद डेटा को रीरूट किया जाता है, मतलब दूसरी जगह से सेंड किया जाता है। और जैसे मान लो कि एक जगह से दूसरी जगह जैसे एक टनल बनी होती है ना, तो टनल के अंदर से क्या जाता है पता नहीं, इसी तरीके से वीपीएन एक टनल का काम करता है जिससे कि डेटा को प्राइवेटली सेंड किया जा सकता है। तो इससे डेटा सिक्योरिटी भी है। So when switched on essentially create a safe network within the large network, ये भी स्टेटमेंट सही है। It mask the ident IP address, IP address of the user by rerouting the data, तो uh, ये भी स्टेटमेंट आपका सही है। इन एसेंस डब्ल्यूपीएन जो है ये क्रिएट करता है, क्रिएट uh, करता है one and unique proxy identity of for the data and deliver it safely without disturbing the content of the data. तो डेटा कंटेंट है ओवरऑल वो आपका डिस्टर्ब इसमें नहीं होता। तो करेक्ट बताना है तो इसमें जो आंसर होगा तीनों ही स्टेटमेंट इसमें आपका आ, सही आ, हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे लिखा है in essence डब्ल्यू पी एन के वन एंड यूनिक प्रॉक्सी, अच्छा वन एंड यूनिक नहीं होता, सेवरल प्रॉक्सी क्रिएट करता है। अच्छा इसमें थोड़ा करेक्ट कर लो, यहाँ पे सेवरल प्रॉक्सी बहुत सारी आइडेंटिटी क्रिएट करता है, इट्स नॉट कि वन एंड यूनिक रहता है। तो फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेटमेंट जो है वो आपका आ, सही है, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेटमेंट आपका सही है। तो ये आप देख सकते हो इंडियन एक्सप्रेस का टॉपिक है। नेक्स्ट देखते हैं Nordic Baltic, Nordic Baltic eight के बारे में। रीजनल कोऑपरेशन फॉर्मेट है जिसमें Denmark, Estonia, Finland, Iceland, Latvia, Lithuania, Norway और स्वीडन हैं। नॉर्डिक कंट्रीज जो हैं they are considered amongst the strongest supporter हैं Baltic countries independent and they were the first to open their border, introducing visa free regime with Baltic countries. The Nordic Baltic community one of the three main communities in Northern Europe में, इसमें Nordic Baltic and Baltic Sea region इसके अंदर इंक्लूडेड है, ठीक है। तो ये पूरा ही सही है, इस पर हम लोग हिंदू में भी डिटेल में डिस्कस कर रखा है। तो तीनों स्टेटमेंट सही, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस साल के prelims की भी अगर बात किया तो Denmark, Estonia, Finland, Iceland, Latvia, Lithuania, Norway, Sweden, ये सब जो है आप किसके अंडर आएंगे। और जो नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं ये कहा जाता है they are amongst the strongest supporter हैं बाल्टिक कंट्रीज है ना, Baltic country independence and later were first to जो जिन्होंने अपने बॉर्डर को ओपन भी किया था बाल्टिक कंट्रीज़ के लिए। बाल्टिक सी के अराउंड जो देश है उन्हें बाल्टिक कंट्रीज़ भी बोलते हैं। तो ये तीनों स्टेटमेंट इसमें सही है, ध्यान में रखना है। तो हिंदू का टॉपिक है। नेक्स्ट देखते हैं ऑपरेशन AMRITH के बारे में। Operation AMRIT anti microbial resistance intervention of for total wealth. तो इसका एक तो फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आप देखोगे लॉन्च किया गया था सेंट्रल ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट के द्वारा। तो ये सेंट्रल नहीं, केरला ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था, तो ये गलत है। प्रिवेंट करना ओवर यूज़, जो एंटीबायोटिक का ओवर यूज़ करना। Under the operation AMRIT pharmacy have been directed to maintain meticulous record of the जो भी एंटीबायोटिक का सेल और इन सबको रिकॉर्ड रखना। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो सेकंड और थर्ड सही है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, दैट इज डी. तो ये केरला जो ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट के द्वारा किया गया, तो ये आप देख सकते हो हिंदू का टॉपिक है। नेक्स्ट देखते हैं the collective security treaty organisation C S T O जिसे हम कहते हैं, ये इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है यूरेशिया के अंदर। इसमें it consist of select post Soviet states और this came into force in 1990। Signatory और आर फ्री, जितने भी सिग्नेटरीज हैं they are free to join other military alliance, they are free to join other military alliance. तो ये आपको याद रखना है कि ये फोर्स में कब आया, it came into force in 1994 के अंदर आपका फोर्स में आया था। तो यहाँ पे 1990 लिखा है तो ये गलत हो गया। uh, उसके अलावा इसमें लिखा है कि दूसरे मिलिट्री अलायंस को ज्वाइन नहीं कर सकते, ये भी uh, है। इसमें लिखा फ्री है, ज्वाइन कर सकते हैं तो नहीं कर सकते हैं। और इसमें जैसे कई देश हैं, जैसे जैसे ये जनरल सेंस में फिफ्टींथ मई पंद्रह फिफ्टींथ मई 1992 को जो है सिक्स पोस्ट सोवियत जो स्टेट है जिसमें Russia, Armenia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan है, उन्होंने इस ट्रीटी को साइन किया था जिसे कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी कहा जाता था। बाद में इसे ताशकंद पैक्ट या ताशकंद ट्रीटी भी कहा गया था, उसके तहत इसका गठन किया गया। तो ये भी कलेक्टिव डिफेंस मैकेनिज्म पर बेस्ड है, मतलब अगर एक पे हमला होता है तो सब में हमला माना जाता है और रिटेलिएट करते हैं।
कई दूसरे जो post Soviet states Azerbaijan, Belarus and Georgia, they have also signed the next year and treaty 1994 में अफेक्ट में आई। 5 ईयर लेटर छः, सिक्स ऑफ द नाइन, मतलब अजरबैजान, जॉर्जिया, उज्बेकिस्तान की अगर बात करें तो उन्होंने रिन्यू किया जो treaty for 5 more years. तो इस टाइप से कुछ डेवलपमेंट्स आपके हुए। तो यहाँ पे वन ओनली ही आपका सही है, तो यहाँ पे देख सकते हो। और consider the following statement about the International Mother Language Day. Every year International Mother Language Day observe किया जाता है फरवरी 21 को। थीम जो है इस साल के जो इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे की है, multilingual education a pillar of learning and intergenerational learning. और the movement of International Mother Language Day starts in India. अब ये इंडिया में स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ पे आपको ये देखना है कि यहाँ पे, अ, जो फरवरी 21 1952 को 4 students they were killed as they started the movement to make Bengali as the official language in Bangladesh. November 1919 में General Conference of United Nation UNESCO ने प्रोक्लेम किया International Mother Language Day. Currently 40% जो ग्लोबल पॉपुलेशन है वो अपनी नेटिव लैंग्वेज को एक्सेस नहीं कर सकते हैं। और जो इन-, अ, मूवमेंट है इंटरनेशनल डे, ये स्टार्ट आपका इंडिया में नहीं हुआ था, ये बांग्लादेश के अंदर हुआ था, ठीक है, जैसा हमने स्टार्टिंग में देखा, स्टार्टेड इन बांग्लादेश, ठीक है, ये ध्यान में रखना। अगेन, अ, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो देखो इस टाइप से जो नोट्स हैं पॉलिटी के, अ, आपको करंट अफेयर का जो एडवांस करंट अफेयर के नोट, अ, क्लासेस वीडियो लेक्चर चला है 2 साल का, जिसमें वीडियो लेक्चर, तो इस टाइप का कंटेंट आपको मिल रहा है, ठीक है। तो ये कंटेंट आप देख लो पूरा बढ़िया तरीके से बना के, और ये क्लासेस होती है, वीडियो लेक्चर हो रहा है, साथ में ये नोट्स आपको मिल रहा है। तो पॉलिटी अभी ख़त्म करेंगे, है ना, पूरा पॉलिटी के बाद हम लोग फिर ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, साइंस, उसमें भी ऐसे मिलेगा, फिर आई आर के जो current affairs हैं, अ, फिर, अ, बहुत सारी जितने भी टॉपिक्स हैं सब कवर हो जाएंगे, मैपिंग है वो आपका कवर हो जाएगा। तो बहुत, अ, अल्टीमेट अपॉर्चुनिटी है, मतलब ये आप लोगों को करना चाहिए अगर आप 24 की तैयारी कर रहे हैं। अगर नहीं कर रहे हैं तो, अ, मतलब आप क्या कह सकते हैं, तो ये ज़रूर से जुड़ना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इसके अलावा जो इंटरनेशनल रिलेशन का कोर्स आपका चल रहा है, इसमें अभी 50% आपका ऑफ है। तो ये जो 50% का ऑफ है ये आपका आ-, आज इसका लास्ट डे है, ठीक है। फिर ये रिड्यूस हो जाएगा, फिर ऑफ आपका 40% ही रहेगा। तो अगर आप प्लान कर रहे हो तो जाके जुड़ जाना। और इसमें 70% तो आपका स्टैटिक होगा और 30% current affairs होगा, मतलब मैक्सिमम आपका स्टैटिक एंगल है वो चीज़ें आपकी कवर होती रहेंगी, क्योंकि current affairs जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उसमें तो आपका आईआर भी कवर्ड होगा, ये ध्यान में रखना। ये स्टैटिक पार्ट जैसे मान लो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और ये सब चीज़ें आपकी कवर होंगी। तो ये सारी चीज़ें, सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कब आप सेशन अटेंड करते हैं जरूर से हाईलाइट करें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। Thank you everyone, thank you.